हालो एवरिवान वेलकम बैक टो आउर चैनल बाना मार्बल की आज की वीडियो में आप सब भी का मैं फिर से स्वागत करता हूं तो आज मैं फिर लेके आया हूं कुछ चगडूंगरी मार्बल में कुछ अच्छी स्लेप्स जिसमें आप देख सकते हो कम्प्लीट जो मेटिरियल है स्ट्रेट लाइनिंग सिमिलर पैटर्न सिमिलर वाइटनेस के अंदर है कम्प्लीट जो फोर स्लेप्स इंक्लूड करके अगर अपन बात करें तो 3000 स्क्वार पिट होने वाला है और एक ही पत्थर एक ही ब्लोक से कटिंग करके इनको स्टंडर साइज में कनवर्ट किया गया है जिसमें आपको लगाते टाइम कोई प्रॉब्लम नहीं आए अगर ब इस तरीके से आपको अच्छी हाइट के अंदर अच्छे लोड देखने को मिलेगे अगर आप चाहते हो कि आपकी गर की फ्लोरिंग कंप्लीट जो सीमिलर लगे कंप्लीट उसका लुकिंग जो है सीमिलर आए तो यह जो मैटेरियल है आपके लिए बेस्ट है क्योंकि सीमिल दूंगरी मार्बल है चगडूंगरी मार्बल एक ऐसा मार्बल है जो कि मोस्टली हर कस्टमर के बजट में आता है बात करें किस्टल की तो आप देख सकते हो बिल्कुल फाइन किस्टल है मैं जितना पास लिजा सकता हूं उतना पास लिजा कि मैं आपको दिखा रहा हूं ब बिना वाटर अप्लाई किये भी आपको इसकी लाइनिंग इसका ग्लेज दिखरा होगा यह देखें बहुत से कस्टमर्स होते हैं उन्हें आइडिया नहीं रहता कि चगडूंगरी मार्बल की प्राइजिंग क्या रहती है तो आपको मैं बतातू चगडूंगरी मार्बल 100 विजिट करिए आपको कॉलेटी भी मिलेगी और एक बजट के अंदर आपको अच्छा मेटीरल मिलेगा यह देखें यह सारे बलोक है जो सीमिलर वाइटने सीमिलर लाइनिंग के अंदर देखने को मिलेंगे इस जो सलेब इसके अंदर एक छोटा सा क्रेक है 3-3 इंचेस के अंदर आपको करेक देखने को मिलेगा जो कि आपको मेजरमेंट में लेज किया जाएगा मैं चाहता तो आपको यह करेक भी नहीं दिखाता बट मेरा काम ऐसा नहीं है बहुत से कस्टमर मेरे पर ट्रस्ट करके लाखों का पाल ओनलाइन पर्चेस करते हैं तो मैं उनके साथ दोखा नहीं कर सकता जो भी मैटेरियल है बागी 90% तक आपको इसमेरी कोडिकों मिलेगी यह देखिए और जो भी material आपको दिया जाएगा मकराना measurement में दिया जाएगा मकराना measurement क्या होता है उसके ओपर अलग से वीडियो आएगी अगर आप comment section में बताऊगे कि आपको उसके लिए वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए तो उमीद आपको material पसंद आया होगा जल्दी contact करिए